नमस्कार दोस्तों, Defence Show में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, बड़ी कामयाबी हाथ लगी है BrahMos Aerospace को। जी हां, एक बड़ी परमिशन या फिर क्लियरेंस मिल चुकी है इस जॉइंट वेंचर कंपनी को भारत और रशिया से। और अब भारत एक Export करने जा रहा है अपनी सबसे घातक क्रूज मिसाइल को। तो ये एक स्ट्रेटेजिक मूव होने के साथ साथ MakeInIndia के लिए भी बड़ी कामयाबी है। और साथ ही कैसे अब चाइना के खिलाफ भारत घेराबंदी कर रहा है इन Export के जरिए, साथ ही कौन सी है ये घातक मिसाइल, क्या है इसके फीचर्स और डिटेल्स, ये सारी बातें मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में। तो वीडियो में अंत तक बने रहिए, बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है। साथ ही लेटेस्ट Defence Updates के लिए Defence Show को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, BrahMos Aerospace को बड़ी क्लियरेंस या फिर कहें परमिशन मिल गई है। जी हां, BrahMos Aerospace रशिया की एनपीओ मशीनोस्ट्रोयेनिया और भारत की डीआरडीओ के बीच जॉइंट वेंचर है और इसे 1998 में एस्टेब्लिश किया गया था। तो इसे क्लियरेंस मिल गया है Brahmos cruise missile को किसी थर्ड कंट्री को Export करने का। कई देशों को Brahmos cruise missile की खरीद में काफी इंटरेस्ट दिखाया है, जैसे कि फिलीपींस, वियतनाम, अर्मेनिया, ये देश लगातार ब्रह्मोस में इंटरेस्टेड दिखे हैं। तो ब्रह्मोस क्रूज मिसाइल्स को भारत में ही बनवाया गया है, जिन्हें Export करने से MakeInIndia को भी एक बड़ा प्रोत्साहन मिलता है। वहीं इस Export के जरिए कैसे भारत चाइना पर लगाम लगा सकता है और घेराबंदी कर सकता है, ये भी मैं आपको बताऊंगा। लेकिन इससे पहले भारत की इस घातक मिसाइल की स्पेसिफिकेशंस, डिटेल्स और फीचर्स जान लीजिए। तो ब्रह्मोस एक medium range ramjet supersonic cruise missile है, जिसे सबमरीन्स, शिप्स, एयरक्राफ्ट या फिर लैंड में से फायर किया जा सकता है। ये दुनिया की सबसे तेज सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है। दोस्तों, ये रशिया की P eight hundred Onyx cruise missile पे बेस्ड है। इसे currently Indian army, Indian navy और इंडियन एयरफोर्स तीनों इस्तेमाल करते हैं। दोस्तों, मास है इसका 3000 केजी का। लेंथ की बात करें तो लेंथ है 8.4 मीटर्स, डायमीटर है 0.6 मीटर। वारहेड देखें तो वारहेड है 200 KG conventional semi armour piercing और 300 केजी न्यूक्लियर वारहेड ये कैरी करती है। और ये दोनों ही तरह के वॉरहेड्स दोस्तों इंडियन ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज ने मैन्युफैक्चर किए हैं। इंजन की बात करें तो फर्स्ट स्टेज में सॉलिड रॉकेट बूस्टर, वहीं सेकंड स्टेज में लिक्विड रैमजेट, और दोनों ओएफबी यानी कि ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड ने बनाए हैं। प्रोपेलेंट देखें तो फर्स्ट स्टेज में सॉलिड फ्यूल, वहीं सेकंड स्टेज में लिक्विड फ्यूल। ऑपरेशनल रेंज की बात करें तो करंटली 500 किलोमीटर की रेंज है और इसे अप टू 800 किलोमीटर तक अपग्रेड करने पर काम चल रहा है। दोस्तों, फ्लाइट सीलिंग है 15 किलोमीटर तक की। फ्लाइट एल्टीट्यूड है sea skimming as lower as 3 to 4 metre. Maximum speed है इसकी मैक 3 की, यानी कि 3700 kilometre per hour. Guidance system देखें तो मिड कोर्स में इनर्शियल नेविगेशन सिस्टम, टर्मिनल पे एक्टिव रडार होमिंग।
जीपीएस या फिर ग्लोनास या फिर कहें गगन सैटेलाइट गाइडेंस। दोस्तों, इसकी एक यूनिट है 2.75 मिलियन यूएस डॉलर की। तो इसे खरीदने के लिए कई देश उत्सुक हैं, जिनमें से फिलीपींस और वियतनाम मेन है। आपको बता दूं कि फिलीपींस और वियतनाम दोनों ही चाइना के पड़ोसी देश हैं और दोनों के ही रिलेशंस चाइना से खराब हैं। तो इन दो देशों को ब्रह्मोस से आर्म करके भारत चाइना को टू या थ्री फ्रंट से घेर सकता है और एक प्रेशर क्रिएट कर सकता है चाइना के ऊपर। तो अब क्लियरेंस भी मिल चुका है BrahMos Aerospace को, तो जल्द ही हमें Brahmos Cruise missile को लेकर कोई बड़ी डील भी देखने को मिल सकती है। आप क्या सोचते हैं इस बारे में कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। साथ ही लेटेस्ट Defence Updates के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जय हिंद, वंदे मातरम।